ॐ स्थापकाय च धर्मस्य सर्वधर्मस्वरूपिणे अवतारवरिष्ठाय रामकृष्णाय ते नमः। जननीं शारदां देवीं रामकृष्णं जगद्गुरुं पादपद्मे तयोः श्रित्वा प्रणमामि मुहुर्मुहुः। नमः श्रीयतिराजाय विवेकानन्दसूरये सच्चित्सुखस्वरूपाय स्वामिने तापहारिणे। भगवान श्री रामकृष्ण देव, श्री माँ शारदा देवी एवं स्वामी विवेकानंद की कृपा से हम लोग यह सत्संग आगे बढ़ा रहे हैं। उसमें आपका भी बहुत बड़ा योगदान है। चर्चा कर रहे थे हम परम पूज्य वीरेश्वरानंद जी महाराज, प्रभु महाराज के संस्मरणों के बारे में, जो कि स्वामी वीरेश्वरानंद अ डिवाइन लाइफ उसमें दिए गए हैं। डॉक्टर सरोज गुप्ता, इन्होंने पूज्य महाराज श्री का ट्रीटमेंट किया था जब पूज्य महाराज श्री को गला में गले में कैंसर हो गया था। वे अपने संस्मरण में बताते हैं, उन्नीस सौ तिरासी की बात है, 1983 में उनको सेवा प्रतिष्ठान लाया गया था। पूज्य गहनानंद जी महाराज उनको ले आए थे बेलूर मठ से हरीश महाराज। फिर उन लोगों ने सब परीक्षण किया। उसके बाद में परीक्षण के बाद पता लगा कि उनके गले में कैंसर है। तो यह बात चारों ओर फैल गई। फिर देश विदेश से कई जगह से ऐसा अनुरोध आया कि पूज्य महाराज श्री के उपचार का अवसर उन्हें दिया जाए। पूज्य महाराज श्री को पूछा गया, देश विदेश से कई जगह से आपके उपचार उपचार के लिए इस प्रकार से अनुरोध आया हुआ है, तो आप कहाँ पसंद करेंगे उपचार कराना? पूज्य महाराज ने कहा, मैं कलकत्ता में ही कराऊंगा, ठाकुर पुकुर में। ठाकुर पुकुर क्लिनिक, जिसके कि इंचार्ज डॉक्टर सरोज गुप्त थे।
तो डॉक्टर सरोज गुप्त एक और तो बहुत प्रसन्न हुए, उनके आनंद का ठिकाना नहीं रहा कि उनको पूज्य महाराज जी की सेवा करने का मौका मिलेगा। दूसरी ओर थोड़ा भय भी हुआ कि इतने बड़े स्वामी जी का उपचार करना कितनी बड़ी जिम्मेदारी है, जिनको हजारों भक्त लोग जिनको गुरु मानते हैं और हजारों भक्त लोग उनके जिनके दर्शन के लिए लालायित रहते हैं, उनका उपचार करना कितनी बड़ी जिम्मेदारी है, यह भी उनको लगा। फिर बाद में पूज्य महाराज श्री ऐसा तय हुआ कि पूज्य महाराज श्री रहेंगे सेवा प्रतिष्ठान में। वहाँ से सप्ताह में पाँच दिन वे ट्रीटमेंट के लिए जाते थे ठाकुर पुकुर क्लिनिक में कैंसर के लिए, और फिर वीकेंड में दो दिन वे बेलूर मठ रहते थे। ऐसे चार सप्ताह तक ऐसा चला। पूज्य महाराज श्री पूरे ठीक हो गए। यह एक बहुत बड़ी, उन्होंने सोचा ईश्वर की कृपा है। डॉक्टर सरोज गुप्त कहते हैं कि बहुत ही हमको आनंद हुआ जब वे वापस चले गए बेलूर मठ। एक और तो हमने उस प्रार्थना भी की थी उनके लिए बहुत कि वे ठीक हो जाए। एक तरफ बोलते हमें दुख हुआ इस बात का कि हमको रोज उनका जो सानिध्य प्राप्त होता था, पवित्र सानिध्य, उस समय जो अद्भुत आनंद मिलता था वो चला जाएगा, परंतु फिर भी वे ये प्रसन्न हुए कि वो ठीक हो गए। फिर उन्होंने कहा कि हमने उनको जब ट्रीटमेंट दिया जा रहा था, उनको इतनी वेदना हो रही थी, पर मानो उनकी इस वेदना पर उनकी कोई असर नहीं दिख रही थी। वे कहते हैं कि एक गीत है बंगला में, देह जाने और दुख जाने, रे मन तू आनंद में मग्न रहा। श्री रामकृष्ण इस गीत को गाया करते थे। स्वामी तुरीयानंद जी अपने पत्रावली में भी इस गीत को कोट करते थे। पूज्य महाराज ने मानो अक्षरशः उसका पालन किया था। उनके व्यवहार से कभी ऐसा पता ही नहीं लगता था कि उनको इस प्रकार का दर्द हो रहा है। वे हमेशा आनंद में रहते थे। बोले मुझे तो सचमुच में वे चकरा गए कि इस प्रकार से भी कोई रह सकता है, इतने दर्द में भी बिल्कुल किसी भी प्रकार का न तो केवल कोई कंप्लेन करना, वरन बड़े आनंद में रहना, विनोद करना, जोक्स करना, चुटकी लेना, हंसाना, हंसना, ये बोले अकल्पनीय उनके लिए था। बोले एक बहुत बड़े महात्मा का मुझे सेवा करने का मुझे मौका मिला।
उसके बाद में फिर कभी-कभी जाते थे महाराज के पास बेलूर मठ, तो कभी-कभी रात हो जाती थी, कभी-कभी तो एक बार तो रात हो गई ज़्यादा, तो पूज्य महाराज ने कहा क्या बात है, तो बोले क्या ट्रैफिक में फंस गए थे, ट्रैफिक जैम में फंस गए थे? तो उन्होंने कहा हाँ देखिए ना रास्ते की कैसी हालत ख़राब है, रास्ता भी ख़राब था और जैम भी था। उसके बाद कुछ दिनों बाद ही फिर से वे आए, ये तो और भी लेट आए, रात को और भी देर हो गई, तब तक महाराज सो भी गए थे। तो उन्होंने उन्होंने कहा सेवक लोगों को आप उनको उठाइए मत, हम फिर आएंगे। तब तक में महाराज जग गए। जब उनका स्वर सुना तो उनको बुलाया, और जब भी आते थे बिना प्रसाद उनको ग्रहण किए बिना उनको जाने नहीं देते थे। उतनी रात को भी उन्होंने उनको प्रसाद दिलवाया, ऊपर से एक एक शाल दी, और उन्होंने पूछा अच्छा इस बार जाम में फंसे थे ना <laughs> जेली में? <laughs> जाम, वो जाम ट्रैफिक जाम, उसके बदले उन्होंने क्या किया कि जाम में फंसे थे ना जेली में फंसे थे। तो ये लोग कुछ बोल नहीं पाए, महाराज बहुत जोर से हंसे। प्रोफेसर शंकरी प्रसाद बसु को बंगाल में कौन नहीं जानता, उन्होंने स्वामी विवेकानंद पर बहुत रिसर्च की है। विवेकानंद और समकालीन भारतवर्ष कई वॉल्यूम्स में, बड़े बड़े वॉल्यूम्स से बंगला में, और स्वामी विवेकानंद इन इंडियन न्यूज़पेपर्स, ऐसी कई पुस्तकें हैं। लेटर्स ऑफ स्वामी निवेदिता का भी उन्होंने संकलन किया है दो बिग वॉल्यूम में। तो ऐसा बहुत सारा कंट्रीब्यूशन है उनका रामकृष्ण विवेकानंद साहित्य में। तो ये जब रिसर्च वर्क के लिए ऐसा था कि उनको बेलूर मठ की लाइब्रेरी में सब किताबें, पुराने मैगजीन ये सब देखने की आवश्यकता थी, और सन्यासी को ही उस समय ये अनुमति नहीं मिलती थी, फिर भी उन्होंने प्रयत्न किया। उस समय जनरल सेक्रेटरी थे पूज्य वीरेश्वरानन्दजी महाराज, उन्होंने तुरंत इसके लिए अनुमति दे दी। उससे उनको रिसर्च वर्क में बहुत सहायता हुई। बाद में उन्नीस में वे जब गए न्यूज़पेपर में क्या क्या छपा था, तो सबसे पहले वो सोचे कि पुणे जाएंगे, क्योंकि वहाँ लोकमान्य तिलक ने अपने समाचार पत्रों में स्वामी विवेकानंद की बातें लिखी थी, उनको याद था। तो जाएंगे पहले पुणे। तो पुणे में उस समय तो रामकृष्ण मिशन का ऑफिशियल सेंटर शुरू नहीं हुआ था, पर फिर भी पूज्य वीरेश्वरानन्दजी महाराज ने जो वहाँ के भक्त थे, जिन्होंने यह आश्रम की ज़मीन दान दी बाद में, यही मिस्टर बोडस, इनकी इंडस्ट्री थी, उनके ऊपर पुत्र लिख दिया। और मिस्टर बोडस ने सब इतना अच्छा अरेंजमेंट किया उनके लिए रहने का, दूसरी प्रकार की भी उनको व्यवस्था कर दी, और इससे उनको ये रिसर्च वर्क में बहुत सहायता मिली।
फिर उन्नीस सौ इकहत्तर बहत्तर में वे जब साउथ इंडिया गए और वेस्टर्न पार्ट में गए तो उस समय भी महापूज्य महाराज ने उनको लेटर ऑफ इंट्रोडक्शन लिख करके काफ़ी उनको सहायता पहुंचाई, जिसके कारण भी बहुत अच्छी रिसर्च कर पाए। 28 अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ, 28 अक्टूबर 1967, सिस्टर निवेदिता का एक सौवां जन्मदिन। तो स्वामी सिस्टर निवेदिता की सेंटेनरी सेलिब्रेशन उसका चल रहा था। उसी प्रसंग में निवेदिता स्कूल में एक बहुत बड़ा कार्यक्रम हुआ जिसमें पूज्य वीरेश्वरानंद जी महाराज पधारे थे और प्रोफेसर शंकर प्रसाद बसु जी को भी प्रवचन देने के लिए निमंत्रण दिया गया था। उनका स्वास्थ्य बहुत खराब था, फिर भी वो आए क्योंकि वो चाहते थे कि सिस्टर निवेदिता के बारे में लोगों को ऐसा भ्रम है कि रामकृष्ण मिशन ने सिस्टर निवेदिता को अन्याय किया है और उनको निकाल दिया है। तो ये सब क्लियर करना चाहते थे कि सिस्टर निवेदिता, तो स्वामी विवेकानंद ने इस संस्था को पॉलिटिक्स से दूर रहने को कहा था और सिस्टर निवेदिता ने स्वयं ही यह कहा था कि मुझे पॉलिटिक्स में जाना है। तब रामकृष्ण मिशन के पास दूसरा चारा नहीं था, तब उनका त्याग पत्र मांगा गया था। पर बाद में फिर भी यद्यपि पॉलिटिक्स के मामले में उससे रामकृष्ण मिशन अलग रहा और उनको किसी भी प्रकार से उनके साथ वह सहकार नहीं हुआ, परंतु जब उन्होंने किताब लिखी the master as I saw him, sister Nivedita ने स्वामी विवेकानंद पर जीवन चरित्र, तो उद्बोधन भवन से ही छपा, रामकृष्ण मिशन के सेंटर से ही छपा। फिर उसके बाद में भी उनका रामकृष्ण देव के सन्यासियों के पास, दूसरे सभी सन्यासियों के पास उनका आना जाना लगा रहता था। और वो खुद भी लिखती थी निवेदिता, पहले निवेदिता ऑफ रामकृष्ण मिशन लिखा करती थी, अब लिखने लग गया उसमें निवेदिता ऑफ रामकृष्ण विवेकानंद। बस इतना ही तो फर्क था। तो ये उन्होंने सब बताया अपने लेक्चर में कि रामकृष्ण मिशन ने कोई भी अन्याय निवेदिता पर नहीं किया। पूज्य वीरेश्वरानंद जी महाराज बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने जो हंसी दी, वो बोलते हैं कि यही मेरा बहुत बड़ा मेहनताना था, इतना जो मैंने रिसर्च किया था वो। उसके बाद में जब उन्होंने प्रवचन सुनने के बाद यह एक मानो अनुमोदन की हंसी उनको देख करके बड़े बहुत आनंद आया। अशोक कुमार चक्रवर्ती, ये अगरतला के तो उसमें ऐसा था कि अगरतला में महाराज के लिए पीछे लोग पागल थे। महाराज खुद बोलते थे भक्त देखना हो तो अगरतला जाओ, त्रिपुरा।
त्रिपुरा राज्य में अगरतला है, वहाँ पर जाओ, सच, सच अच्छे भक्त देखना हो, सच्चे भक्त देखना हो। और कितनी बड़ी संख्या में कितनी लंबी लाइन लगती थी उनको प्रणाम करने के लिए प्रतिदिन। और नौ बार गए हैं पूज्य महाराज श्री वहाँ पर, नौ बार, नाइन टाइम्स। बहुत लॉन्ग क्यू, लंबी लंबी क्यू लगती थी। और उनको आदिवासियों के प्रति विशेष प्रेम था, तो आदिवासियों, कई आदिवासियों को उन्होंने मंत्र दीक्षा प्रदान की, उनके उनके समस्याओं सुनते थे, उनके लिए विशेष व्यवस्था कर दी, बस में लाने के लिए, मंत्र दीक्षा के लिए रहने की व्यवस्था सब उन्होंने करवा दी पूज्य महाराज ने बोल करके। तो इसीलिए कहा जाता है कि प्रभु महाराज ने त्रिपुरा में श्री रामकृष्ण नाम का ज्वार ला दिया, और उस ज्वार में फिर ये बड़ा जहाज आया, रामकृष्ण मिशन का सेंटर जो हुआ उस ज्वार के माध्यम से आया। जो ज्वार श्री रामकृष्ण नाम का ज्वार ये प्रभु महाराज ने त्रिपुरा में लाया। तो बात सच है, एक फोटो रखा रखा था उधर रांची में, हमने देखा था, बहुत बड़ा फोटो था और हजारों लोग उसमें मैदान में बैठे हैं और पूज्य महाराज श्री प्रवचन कर रहे हैं। बहुत वहाँ अगरतला में तो लोग पागल थे पूज्य महाराज श्री के पीछे, और उनको वो खुद भी कहते थे कि यदि भक्त देखना हो तो अगरतला जाओ। वनिता भट्टाचार्य ने अपने संस्मरण लिखा कि एक बार उन्होंने देखा एक माँ आई थी, वो महाराज के साथ झगड़ा कर रही थी, इधर रो भी रही थी, उधर उलाहना दे रही थी और बहुत तर्क कुतर्क कर रही थी। कुछ देर तो महाराज ने सुना, फिर उसे बोला जाओ अपने लड़के को वापस ले जाओ, जाओ अपने लड़के को वापस ले जाओ। परंतु बाद में यदि वो और कहीं गया संन्यास बनने के लिए, फिर हमको कुछ मत बोलना, यहाँ पर है तो यहाँ कभी भी तुम आकर के देख सकते हो, फिर दूसरी जगह जाएगा तो तुम देख नहीं पाओगे। फिर देखा कि थोड़ा थोड़ा माँ, उनकी माँ थोड़ी शांत हुई, बोले जाओ गेस्ट हाउस में पहले थोड़ा दिन रहो, तीन दिन, उसके बाद में लड़के को लेकर के जाना। गेस्ट हाउस में उनकी व्यवस्था कर दी। अब ये रोज गंगा स्नान करती है, सभी मंदिरों में प्रणाम करती है, महाराज को प्रणाम करती है। तो तीन दिन गए, उसके बाद में बोले मैं अभी जा रही हूँ, लड़का लड़का आपके पास रहेगा। <laughs> क्यों, तुम तो बोलती लड़के को ले जाओगी। नहीं नहीं, ये स्वर्गीय वातावरण, वो उसका भाग्य है कि वो यहाँ पर रह सकेगा, बड़े आनंद में है वो भी, वो आनंद में रहे और मैं उसको बहुत आशीर्वाद देता हूँ। तो लड़के को आशीर्वाद दे करके उसकी माँ गई। ये महाराज का इस प्रकार से <laughs> इस प्रकार की विशेष शक्ति थी कन्विंस कराने की, दूसरों को कन्विंस कराने की। तो आई थी झगड़ने, <laughs> चली गई बेटे को आशीर्वाद देने के लिए, दे करके। एक बालिका थी जो महाराज के पास आती थी, तो सब लोगों को लगता था कि वो शारदा मठ ज्वाइन करेगी, परंतु बाद में उसने विवाह कर लिया, तो भी महाराज का प्रेम उसके प्रति कम नहीं हुआ। फिर बात ऐसी हुई कि उसने लव मैरिज कर लिया, बाद में लड़की की कोई नौकरी नहीं थी, लड़की की भी नौकरी चली गई, तो बहुत ही खराब अवस्था में आ गए। तब सोचिए, महाराज को बिना पूछे विवाह किया, इसके बावजूद महाराज ने उस पर उसको कुछ नहीं कहा। इतना ही नहीं, उनकी जब आर्थिक स्थिति खराब ऐसा पता पड़ा तो महाराज ने उनको बहुत प्रकार से आर्थिक सहायता की। इस प्रकार से कितने लोगों को महाराज ने सहायता की है उसका, उसकी कोई गिनती नहीं। एक और बालिका थी, वो भी शारदा मठ में ज्वाइन करना चाहती थी। माँ महाराज उसको बहुत प्यार करते थे, पर फिर बाद में उसने अपना वो फाइन आर्ट्स के प्रति भी अनुभव थी, तो फिर उसका विवाह हो गया, लव मैरिज कर लिया उसने। और फिर वो जब अपने हस्बैंड के और बच्चे के साथ आई तो महाराज के स्नेह में कोई अंतर नहीं पड़ा। जितना पहले स्नेह करते थे उतना ही स्नेह किया। उसके पति को भी कभी आशीर्वाद दिया, बच्चे को भी विशेष आशीर्वाद दिया। वो अभी भी वो याद करती है। ये इनकी सहेली थी। डॉक्टर चैती तरफदार जो अभी बरेली में है, डॉक्टर अमित तरफदार की श्रीमती की धर्मपत्नी। डॉक्टर अमित तरफदार बहुत सुविख्यात आई सर्जन है वहाँ पर बरेली में। उनका पूरा परिवार पूज्य महाराज श्री से दीक्षित है, उनसे उनसे उन्होंने कृपा प्राप्त की है। तो डॉक्टर चैती तरफदार ये मेडिकल में पढ़ती थी, तो मेडिकल में जब फाइनल ईयर में थी तब उसकी शादी निश्चित हो गई, शादी हो उनका पक्की, शादी की बात पक्की हो गई ये अमित तरफदार से। तो एक बार महाराज के पास आई थी वहाँ पर प्रणाम करने, प्रणाम करके चली गई। तो फिर किसने कहा महाराज आपको फिर बुला रहे हैं। तो फिर जब आई तो महाराज ने पूछा धीरे से, अच्छा बात सच है क्या?
तो बोले कौन सी बात? बोले तुम भी जानती हो वो बात क्या है, मैं भी जानता हूँ, सच है क्या, इतना ही बताओ ना। तो बेचारी बहुत लज्जे में आ गई, फिर नीचा मुंह करके बोले हाँ सच है। तो बाद में कहा ठीक है, मेरा आशीर्वाद है। सामने बुला करके उनके साथ विनोद किया, मजाक की। फिर दोनों जब आते पति पत्नी, तो उनसे दोनों को पूछते अच्छा तुम लोगों का नर्सिंग होम कैसा चल रहा है? वो लोग बताते कि महाराज हम दोनों अलग अलग जगह नौकरी कर रहे हैं, हमारा कोई नर्सिंग होम नहीं है। फिर भी महाराज पूछते तुम लोगों का नर्सिंग होम कैसा? और सचमुच में वैसा ही हुआ। बाद में पूज्य महाराज श्री के महासमाधि के बाद उनका, उनके शब्द सच निकले। फिर उन्होंने दोनों ने मिल, फिर नर्सिंग होम हुआ, जैसा पूज्य महाराज ने कहा, दोनों मिलकर के वो नर्सिंग होम चलाते थे। एक दिन जयती तरफदार को एक स्वप्न आया जिसमें महाराज बोल रहे हैं तुम गाना गाओ। वो अच्छा गाना करती है, तो जब भी वो जाती थी महाराज के पास तो महाराज गाना सुनते थे उसका। तो अभी स्वप्न में महाराज ने कहा गाना गाओ, तो उसने कहा कि मुझे तो दूसरा कुछ गीत आता नहीं, रविंद्र संगीत आता है, तो प्रेम गीत गाऊं या ब्रह्म गीत? तो पूज्य महाराज ने कहा दोनों एक ही है, प्रेम ही क्या ब्रह्म का उद्देश्य नहीं है? बाद में उसने सोचा बात तो सच है, फिर स्वप्न पूरा हो गया। पर कहने का मतलब स्वप्न के माध्यम से ही पूज्य महाराज ने बता दिया कि प्रेम और ब्रह्म, प्रेम ही ब्रह्म का उद्देश्य है और सारा विश्व उसी विश्व, विश्व भर में उसी ब्रह्म का प्रेम, उसी ईश्वर का प्रेम ही व्याप्त है। श्रीमती विजया भारती ये अपने संस्मरण में कहती है, एक बार उन्होंने पूछा मंत्र दीक्षा के बाद, अच्छा बीज अक्षर का तात्पर्य क्या है? पूज्य महाराज श्री ने पूछा, अच्छा गन्ने के रस की मिठास का वर्णन तुम कर सकती हो? बोले नहीं। क्यों? बोले वर्णन में कैसे करूंगी, मिठास का तो केवल अनुभव ही हो सकता है। बस बोले यही बात है, यह जो बीज अक्षर का तात्पर्य तुम पूछ रही हो इसका वर्णन नहीं कर सकते, पर तुमको उसकी खुद को इसकी अनुभूति होगी। फिर उसने श्री रामकृष्ण के जीवन तथा संदेश पर पीएचडी शुरू किया। बहुत सारी बाधाएं आई, बाधाएं भी उसने पार की और फिर बाद में जब उसने थीसिस जमा कर दी, उसके बाद में उनको एक दिव्य भाव का, दिव्य भाव में उनको महाराज के दर्शन हुए।
एमडी प्रभु ये अपने संस्मरण कहते हैं, उन्नीस सौ सड़सठ की बात है, नागपुर में महाराष्ट्री सभी लोगों से जो लोग दीक्षा लेने वाले थे उनके साथ बातचीत कर रहे थे। फिर बातचीत करते करते महाराज थोड़ा सा चुप हो गए, दो मिनट ध्यान में चले गए। फिर उन्होंने कहा, यहाँ से क्या किसी ने दीक्षा ले ली है पहले? तो कोई बोला नहीं। उन्होंने दो बार कहा कि कोई एक व्यक्ति है जिसकी पहले कुलगुरु से दीक्षा हो गई है। तब एक व्यक्ति उठा, बोले हाँ मेरी कुलगुरु से दीक्षा हो गई। बोले क्यों नहीं लिखा तुमने फॉर्म में कि मेरी कुलगुरु से दीक्षा हो गई है, जाओ। फिर उसको समझाया कि देखो कुलगुरु ने जो मंत्र दिया है उसी का जाप करो, उसी से हो जाएगा, तुमको दूसरी बार दीक्षा लेने की जरूरत नहीं है। एच जी वेंकट वेंकट चलैया शेट्टी ये कहते हैं, उन्नीस सौ अठहत्तर की बात है, दीक्षा के कुछ वर्षों बाद बहुत एक बड़ा आर्थिक संकट उनके पास आया, उनका उनको उनके जीवन में आया। उन्होंने एक इंडस्ट्री खोली थी, उसमें बहुत लॉस हुआ, जिसके कारण वो बहुत चिंतित रहते थे। इसी बीच जब महाराज आए चेन्नई, तो वहाँ जाकर के उन्होंने अपनी समस्या कही। पूज्य महाराज श्री ने, उसने बहुत रोए, रोने जैसे ही हो गया, फिर चरण पकड़ ले के मुझे इसमें से निकालिए, इस महान संकट से निकालिए। तो महाराज चिंता मत करो, चिंता मत करो। फिर उन्होंने कहा नब्बे दिनों के भीतर सब ठीक हो जाएगा, किसी को बताना मत, इतना ही कहा। और ठीक नब्बे दिनों के बाद अप्रत्याशित रूप से उनको कोई कोई ऑफर मिली, जिसके कारण उनको बहुत बड़ा पैसा मिला। और फिर वो तीस टन वाला एशियन कोल्ड स्टोरेज तथा आइस फैक्ट्री उन्होंने उस पैसे से खरीद लिया और बिजनेस उनका स्ट्राइव थ्राइव करने लगे। ऐसे एक्सेप्शनल केस भी हैं जहाँ आतुरतापूर्वक भक्त ने कहा तो उनके उनकी जो आर्त को सुनते थे महाराज, और इस प्रकार से उनको संकट से बाहर निकालते थे। कुमारी आर निवेदिता तो ऑल इंडिया रेडियो अनाउंसर थी, वो ऑल इंडिया रेडियो के अनाउंसर। जब महाराज को पता पड़ा, अच्छा तुम ऑल इंडिया रेडियो के अनाउंसर हो, तुम तुम मुझे क्रिकेट कमेंट्री सुनाते रहना। <laughs> महाराज को क्रिकेट कमेंट्री सुनने का शौक था, तो अपने पास छोटा सा ट्रांजिस्टर रखते थे। तो उन्होंने मजाक में कहा कि तुम मुझे क्रिकेट कमेंट्री सुनाना।
तो एक एक बार एक बार ऐसा हुआ कि इसको पूज्य स्वामी ब्रह्मानंद जी का स्वप्न बहुत बार आता था। तो उसने आकर के महाराज को, महाराज ठाकुर तो सपने में आते नहीं है, केवल स्वामी ब्रह्मानंद जी महाराज आते हैं। महाराज ने हँसते कहा, लगता है तुमको पिता के ज़्यादा पुत्र से ज़्यादा स्नेह है, इसीलिए पुत्र ही ज़्यादा आता है पिता के बदले। फिर उसने एक बार कहा महाराज को, महाराज मुझे जपमाला चाहिए। तो बोले ठीक है जपमाला ले आओ, मैं उसको शोधन कर दूंगा। तो जब जपमाला लाई तो महाराज बहुत हंसे, दोनों महाराज, रामगोपाल महाराज, <laughs> प्रभयानंद जी और महाराज। क्यों? वो कांच की माला को स्फटिक माला समझ करके ले आई थी। <laughs> बाद में बोले ये तो कांच की माला है। फिर जा करके दौड़ करके फिर गई और फिर वापस में फिर तुलसी की माला लाई और ये तुलसी की माला फिर उन्होंने उसको शोधन किया और उसको दिया। इस प्रकार से हम देखते हैं कि पूज्य महाराज श्री भक्तों पर भी जिस प्रकार से सन्यासियों पर कृपा करते थे, उसी प्रकार भक्तों पर भी कृपा करते थे। और ये भक्त लोग भी आखिर तक उनको याद रखते थे, कितने भक्तों को कितने प्रकार से उन्होंने मदद की है, सभी प्रकार से, न केवल आध्यात्मिक रूप से पर आर्थिक रूप से भी, और उनको संकट से उबारा है, इसकी कोई गिनती नहीं है, कितने सारे ऐसे भक्तों को उन्होंने मदद की है। पूज्य महर्षि के चरणों में प्रणाम करते हुए यहाँ पर हम विराम करते हैं। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।